हेलो गाइस, आप जो इमेज देख रहे हो, जो ब्लाउज कट देख रहे हो की होल वाला, तो इसकी कटिंग किस तरह किया जाता है, तो raglan sleeve के साथ मैं कटिंग करके दिखा रहा हूँ आपको कि इस तरह का ब्लाउज अगर कटिंग करना है फिटिंग में तो किस तरह किया जाता है। अक्सर raglan sleeve वाले ब्लाउज, ड्रेस, टॉप वगैरह फिटिंग नहीं होते हैं, लेकिन मैं फिटिंग वाला कटिंग करके दिखाने जा रहा हूँ। तो पूरा वीडियो देखिए किस तरह से मैंने किया है, प्रिंसेस कट में किया है, किस तरह से फिटिंग वाला ब्लाउज मैंने किया है। तो ये कॉलर के साथ रहेगा, सेम टू सेम हम बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो एक पेपर ले लेंगे और सीधा मार्किंग करेंगे हम। तो ये शोल्डर का मार्किंग हम करेंगे। यहाँ पे एक शोल्डर का मार्किंग आपको लगा लेना है, ताकि हम यहीं से लेंथ और डार्ट पॉइंट वगैरह जो भी है यहीं से शुरू करते हैं। तो इसलिए जो है इस तरह से एक निशान लगाने के बाद में हम लेंथ और डार्ट पॉइंट लेंगे। तो देखिए मेजरमेंट मैंने लिखा इधर, तो लेंथ थर्टीन पे है और डार्ट पॉइंट हमारा एट हाफ पे है। तो ये बहुत छोटा साइज़ है, थर्टी का साइज़ है, तो उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको। तो शोल्डर देखिए फोर्टीन इंच है, तो फोर्टीन इंच के हिसाब से सेवन पे ही लगाएंगे। इसमें से कुछ माइनस वगैरह नहीं करना है अभी। तो आप देखो किस तरह मैं कर रहा हूँ, उस तरह से आप कर लो। और यहाँ पे सिर्फ ढाई इंच पे हमको निशान लगाना है ब्रॉडिंग का, नेक के ब्रॉडिंग का। ये साइज़ के हिसाब से ढाई इंच का ही लगाना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं लगाना है। और एक इंच का हम शोल्डर डाउन कर देंगे और शोल्डर डाउन करने के बाद में हम ऊपर का शोल्डर का स्लोप दे देंगे। तो जिस तरह हम स्लोप देते हैं इस तरह से दे देना है, अच्छी तरह से इस तरह से सीधा एक निशान लगा देंगे। तो आपको एकदम स्लो में अच्छी तरह से डिटेलिंग में समझा रहा हूँ, देखिए किस तरह से है। तो इस तरह कर लेना है। और ये हमारा raglan sleeve के साथ हम बनाएंगे, क्योंकि अभी तक ब्लाउज जो भी बनता है वो हमारा जो है स्लीव वाला बनता है, तो इस तरह से कटिंग नहीं होता है। ये मैं एक नया तरीका आपको बता रहा हूँ कि raglan sleeve में ब्लाउज शायद किसी ने नहीं बनाया होगा। टॉप वगैरह बनते हैं, क्रॉप टॉप वगैरह बनते हैं raglan sleeve में, लेकिन इस तरह का ब्लाउज फिटिंग वाला नहीं बनता है। और प्रिंसेस कट में भी नहीं होता है, वो लाइन की तरह होता है, बिल्कुल लूज वाला। तो इस तरह के देखिए हम डार्ट पॉइंट का सेंटर निकालेंगे। तो चेस्ट थर्टी है, लेकिन उसके हिसाब से तो होता है थ्री इंच, लेकिन हम सवा तीन इंच पे लगाएंगे। इससे कम नहीं लगाना है, कम लगाओगे कप्स वगैरह लटाओगे नहीं बैठेगा, तो इसलिए कप्स वाला ही बनाना है आपको। तो ये फिटिंग कप्स में ही आएगा अच्छी तरह से। तो ऊपर मैंने सवा तीन पे लगाया था, इस तरह से मैं यहाँ पे पौना इंच करके ढाई इंच पे लगा लिया। तो यहाँ पे पौना इंच माइनस करना है, यानी थ्री फोर इंच। तो माइनस करने के बाद ही हमको इस तरह से करना है, तभी अच्छी तरह से पाएगा। ये देखिए हमारा आर्मोल का लेंथ मैंने निकाला, इसमें भी मैंने सेवन इंच ही उतारा है। तो इस तरह कर लेंगे। और ये जो भी हमारा थर्टी चेस्ट है, तो थर्टी के हिसाब से हम फोर से डिवाइड करके साढ़े सात पे निशान लगा के आधा इंच बढ़ा लेंगे। तो इस तरह से करना है, ज़्यादा नहीं वहाँ लूज़ करना है। लूज़ अगर आपको रखना है तो जो मार्जिन देते हैं उसमें से भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो ऊपर सात इंच मैंने लिया था, यहाँ पे आधा इंच करके साढ़े छः पे लेना है, यानी क्रॉस फ्रंट का एरिया। ये क्रॉस फ्रंट का एरिया होता है जो साढ़े तीन चार इंच पे लिया जाता है। तो इस तरह से आपको ले लेना है, ऐसा कुछ नहीं है। आपको इस तरह से अंदाज से भी कर सकते हो। क्रॉस फ्रंट अगर आपके पास अगर मेजरमेंट नहीं है या आपने लिया है तो उसको फॉलो करना है तो कर लो, नहीं तो अपने हिसाब से भी आप कर सकते हो, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं आएगा।
आपका शोल्डर अगर बराबर होगा तो अच्छी तरह से ये कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अब हम नेक का राउंडिंग नापेंगे तो देखिए जहाँ पे मैंने ढाई लगाया था उससे आधा इंच आगे बढ़ाएंगे तो तीन इंच हो जाएगा। अब वहाँ से क्या करना है कि नाप लेना है थोड़ा सा टर्न करके, यानी पौना इंच नीचे करके। उसके बाद उतना हिस्सा निकाल के और जहाँ साढ़े सात इंच आता है वहाँ पे आपको निशान लगा देना है। तो इस तरह से जो भी आप कॉलर बनाओगे या बिठाओगे तो अच्छी तरह उसमें बैठ जाएगा। तो इस तरह से मेजर निकाल लेना है और इस तरह से नेक का मार्किंग जो है हमको वो ढाई इंच पे ही करना है। बैग हम वो जाएंगे तो वो तीन इंच पे जाएंगे, तो इसलिए हमको उतना निकाल लेंगे तो ये जो भी नेक है एकदम परफेक्ट बैठ जाएगा। क्योंकि तेरह इंच का कॉलर इसमें बैठेगा तो उसमें दो इंच बढ़ा के आपको पंद्रह इंच के हिसाब से आपको इस तरह का राउंडिंग कर लेना है। ये राउंडिंग करने का तरीका अलग है, मेरा जो भी अंदाज से मैं नहीं कर रहा हूँ, परफेक्ट नाप के कर रहा हूँ कि कितना इंच उसमें बैठेगा। अब इसको हम प्रिंसेस कट का शेप दे देंगे। तो देखिए मैंने जो राउंड आर्मोल का लगाया था उस हिसाब से वहीं से साढ़े तीन या चार से जहाँ से भी शेप अच्छा मिले आपको इस तरह से लगा देना है प्रिंसेस कट का। और इस तरीके से थोड़ा डाउन कर देंगे जो जहाँ ज्वाइंट करते हैं वो हिस्सा। तो इस तरह से करेंगे तो बराबर होगा। अब हम नीचे का डाट नापेंगे तो ढाई इंच का आपको नाप देना है। यहाँ पे ढाई इंच का डाट लगाना है नीचे, तभी ये अच्छी तरह से बैठेगा, इससे कम नहीं लगाना है आपको। और जो लेंथ हमारा सेंटर वाले पार्ट का है वही हम साइड के पैनल का लगाएंगे। तो इस तरह से नाप के इधर टर्न कर लेंगे और जितना उधर था उतना इधर निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से निशान लगा लेंगे तो ये बराबर होता है। और यहाँ पे पौना इंच का डाट ऊपर भी देना है, पौना मतलब थ्री फोर। बहुत लोग को सवा पौना कुछ पता नहीं होता है, इसलिए थ्री फोर बोल रहा हूँ मैं। तो इस हिसाब से आप कर लेना। और इस तरह से अभी अंदर वाले पार्ट को नापेंगे, जितना उधर है उतना इधर निशान लगा लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे शेप देंगे तो ये हमारा फाइनल हो जाएगा। तो इस तरीके से शेप देंगे तो अच्छी तरह से होता है। ये आइडिया के लिए दे रहा हूँ, मतलब मुझे जो है अभी raglan sleeve में कटिंग करना है। तो आपने बहुत देखा होगा लेकिन इस तरह का कटिंग नहीं देखा होगा प्रिंसेस कट में raglan sleeve की कटिंग, यानी कि आप देखो पहली बार मैं बता रहा हूँ और देखो किस तरह से ब्लाउज फिटिंग आ जाएगा। तो बहुत लोग बनाते हैं, ये क्रॉप टॉप में बनाते हैं, लूज लूज होता है raglan sleeve वाला, लेकिन मैं फिटिंग वाला आपको बता रहा हूँ कि इस तरह का बना के आप ट्राई करो। आपको अगर उस तरह का नहीं बनाना है तो जिस तरह अभी मैंने मार्किंग किया है इस तरह भी करके वो सेम बना सकते हो पैटर्न। लेकिन जब आप कट दोगे, जो भी स्लीव में कट देख रहे हो तो उसमें ज्वाइंट आ जाएगा, आपको आर्मोल में ज्वाइंट दिखाई देगा, लेकिन मैं जो करूँगा उसमें ज्वाइंट नहीं दिखाई देगा। तो raglan sleeve का इस तरह से मार्किंग करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरह से शेप दिया जाता है raglan sleeve का, ठीक है। तो इस तरह से मैं शेप दे रहा हूँ, आप देखो कैसे मैंने ऊपर की तरफ टर्न कर दिया। तो इस तरह से ही करना है तभी अच्छी तरह से बैठेगा। ये हमारा बॉडी का है, अब ये देखिए स्लीव का जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से स्लीव बैठेगा और उस तरह से बॉडी बैठेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आके थोड़ा राउंड करके शेप बिठाना है ताकि आर्मोल फ्री रहे। इस तरह से ही बिठाना है तभी अच्छी तरह से बैठेगा। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम कम कर लेंगे तो अच्छी तरह से ये जो है, जो हम ताल निकालते हैं जो अच्छी तरह से चिपक के बैठता है वैसा करना है तो थोड़ा यहाँ पे शेप दे सकते हो।
तो इस तरीके से करके नाप लेना है, जहाँ बैठता है वहाँ बिठा देना है। तो इसको कटिंग करके दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये मार्किंग खिचड़ी हो रहा है तो आप देख लो किस तरह से हो रहा है। तो रगलान स्लीव अगर कटिंग करना है तो इसी तरह किया जाता है, तो अच्छी तरह से बैठता है। तो देखिए मैंने शोल्डर कितना लंबा लिया था ऊपर स्लीव के लिए, तो एक साथ में ही मैं स्लीव भी इसी में अटैच कटिंग करके अलग अलग करके आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ से हमारा आर्मोल जाएगा, जो भी है उस तरह से जाएगा। तो ये आर्मोल भी बराबर ही है, कुछ मैंने पहले से ही नाप लिया था इसीलिए बड़ा नहीं है, बराबर है। अब इस तरह से हम रखेंगे और इस तरह से 90 डिग्री में हम एक निशान को इस तरह बराबर रखेंगे और इस तरह जो भी बॉटम होता है उसका निशान लगाएंगे। तो जो भी आपका लेंथ रखना है इस तरह से रख के आप कर सकते हो। तो जो भी लेंथ चाहिए आप नाप लो। ये शोल्डर के पास से आपको नापना है, जहाँ मैंने 14 इंच का, तो वहीं से नापोगे तो बराबर लेंथ निकलेगा, नहीं तो वहाँ से नेक के पास से नहीं नापना है आपको, यहाँ से नापना है, ठीक है। तो अब इस तरह से कर लेंगे और जो भी बॉटम में निशान लगा के इस तरह सेप दे देंगे। तो ये हमारा स्लीव्स का भी हो गया और बॉडी का भी हो गया। तो इस तरह देखिए अभी हम साइड के पैनल का लगाएंगे, जैसे भी लगाना है। तो जो भी लेंथ है हमारा यहाँ पे इस तरह उठा के जो भी हम लेंथ नापते हैं उस तरह से 1.5 इंच माइनस करके निशान लगा लेना है। तो इस तरह से लगा लेंगे तो ये हमारा लेंथ निकल जाएगा पैनल का है, साइड पैनल का। तो इस तरह से करके हम यहाँ पे जितना भी था 2.5 इंच का इस तरह रख के यहाँ माइनस कर लेंगे। माइनस करने के बाद जो भी वेस्ट रखना है आपको, क्योंकि वेस्ट का मेजरमेंट आपने नहीं दिया है, तो 26 27 जो भी होगा आप यहाँ पे निशान लगा के उसके 1/4 से निशान लगा के वहाँ निशान लगा लेना और इस तरह से निशान से मिला देना जो ऊपर का निशान है। तो देखिए मैंने इस तरह किया और इस तरह रख के निशान लगा लेना है, ठीक है। तो ये आपका बराबर हो जाएगा। तो इस तरह से कटिंग करेंगे तो परफेक्ट हो जाएगा। तो आप देख लो किस तरह करना है। उसके बाद में नीचे का जो है इस तरह कर देना है। तो ये मुझे बिहार से किसी मैम ने भेजा है, तो उनको ये देखना था। तो ये दो तरीके इसमें कर सकते हो। देखो दो दो मैंने मार्किंग किया है, तो उस हिसाब से आप कर सकते हो। लेकिन ये परफेक्ट तरीका जो है वो होना चाहिए, वो मैंने रगलान स्लीव वाला किया है, वो परफेक्ट है, जो मैं कटिंग करके अभी दिखाने वाला हूँ आपको। इस तरह से शेप दे देंगे स्लीव्स का। तो ये दो पार्ट होगा, आपको इस तरह से फर्मा कटिंग करके और बाद में स्लीव्स को अलग करके बाद में स्लीव्स का सेंटर का पार्ट ज्वाइन करके जब कटिंग करेंगे तो एक साथ होगा, वो सेंटर में ज्वाइन नहीं आएगा। नहीं तो आप इस तरह ज्वाइंट वाला भी बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरह मैंने शेप दे दिया किस तरह से। अब डिज़ाइन का हम करेंगे, जो की होल का डिज़ाइन है इस तरह से करते जाएंगे। तो स्लीव में भी एक की होल है, मैंने लगा दिया। और यहाँ पे देखिए 5 है, तो एक सेंटर का लगाया जो हाफ हाफ हो जाएगा, और इधर एक लगाएंगे जो आर्मोल में है। तो देखिए आर्मोल के जस्ट बाजू में जो है कॉलर के नीचे इस तरह से लगा लेना है, तो इस तरह से एक हो जाएगा और एक सेंटर में लगा देंगे। तो इस तरह से ये 3 मैंने लगाया, लेकिन ये टोटल 5 हो जाएगा जब आप इसको कटिंग करके बनाओगे तो। तो आपको पहले कटिंग नहीं करना है, ये की होल को छोड़ देना है, बाकी नेक वगैरह कटिंग करना है, बाद में पलट के बनाना है।
आपने stitching का बोला था तो stitching का मेरे पास अभी टाइम नहीं है, बहुत मैं बिजी रहता हूँ, बहुत ही मुश्किल से वीडियो बनते हैं। कभी मौका लगा तो बाद में stitching करके आपको दिखा दूंगा, लेकिन आप इसको मैं पूरा आइडिया दे रहा हूँ, आप इसको स्टिच कर सकते हो, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, आप करके देखो। अगर मैं स्टिच करता हूँ तो मेरे पास ऑर्डर का नहीं होता है तो ये वेस्ट हो जाता है, इसलिए भी मैं ज़्यादा ट्राई नहीं करता हूँ। जो मेरे पास ऑर्डर होता है मैं आपको दिखाता जाऊँगा। तो इस तरह का डिज़ाइन का मेरे पास कोई ऑर्डर भी नहीं है कि मैं चलो उसको दिखा दूँ, तो आप इस तरह से कर लेना, मैं फुल आइडिया आपको दे रहा हूँ। अब हम ये करने के बाद हम कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से बराबर मार्किंग पे ही कटिंग करना है। बाद में जब आप कपड़े पे करोगे तो मार्जिन छोड़ते हुए करना है, तब जाके अच्छी तरह बैठेगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं बाहर बाहर का करके पहले दिखाता हूँ, बाद में बैक कटिंग कर लूँगा, उसके बाद पैनल को कटिंग करके आपको दिखाता हूँ किस तरह से होगा। स्लीव और प्रिंसेस पैनल भी हम बाद में कटिंग करेंगे। इस तरह से मैंने बाहर बाहर कटिंग कर लिया, ठीक है। तो अब देखिए बैक कटिंग हम करेंगे, तो बैक को पहले मार्किंग करके इस तरह से कर लेंगे, तो बाद में एक साथ में मैं कटिंग करके दिखाता हूँ कि बैक होने के बाद में फ्रंट का पार्ट, ये पैनल और स्लीव अलग अलग किस तरह करेंगे। तो इस तरह बराबर पे ही रखना है और इस तरह से आधा इंच बढ़ा लेना है, यानी शोल्डर की ब्रॉडिंग यानी कि नेक की ब्रॉडिंग बढ़ा लेना है और शोल्डर भी ऊपर करना है, क्योंकि हम हमेशा आपको पता है कि जब भी बंद गला हम कटिंग करते हैं तो इस तरह से बढ़ा लेते हैं आधा इंच, तो उसी तरह बढ़ा लेना है। तो ये बंद गला ही है, पीछे से कॉलर जैसा आएगा, यानी पूरा ये कॉलर लगेगा, आगे पीछे पूरा कॉलर दिखाई देगा। तो देखिए मैंने ब्रॉडिंग कर लिया, यहाँ पे आधा इंच ब्रॉडिंग किया और आधा इंच मैं उठा ले रहा हूँ, यानी कि समझो ढाई इंच पे मैंने कटिंग किया था फ्रंट को, तो ये मैंने तीन इंच पे कर दिया निशान। इस तरह से स्लोप ला के मिला देना है। तो जहाँ भी हमारा आर्मोल है वो मतलब स्लीव्स का मोरी है, वहीं पे ला के मिला देना है, कुछ बढ़ाना नहीं है, बढ़ाना है तो बढ़ा भी सकते हो, नहीं बढ़ाना है तो बराबर पे भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। और एक सीधा यहाँ मार्किंग करेंगे और वहाँ से पौना इंच नीचे उतार के एक शेप दे देंगे, ताकि जब हम कॉलर लगाएंगे तो अच्छी तरह वहाँ से बराबर बैठेगा, यानी थ्री फोर इंच पे ही लगाना है और इस तरह ला के मिला देना है। तो इस तरह मिलाएंगे तो बराबर होता है एकदम। तो इस तरह से करके कॉलर जब फिट करेंगे हम तो अच्छी तरह से ये बैठेगा, अच्छी तरह से आगे की तरफ झुकेगा। अगर आप ये नहीं करते हो, बैक बढ़ाते हो, तो ये फ्रंट का पार्ट पीछे की तरफ जाएगा और आपका नेक टाइट होगा, गले में अच्छी तरह से नहीं बैठेगा, शोल्डर अच्छी तरह से नहीं बैठेगा। तो इस तरह से बराबर मैं सिलो में दिखाया हूँ, अच्छी तरह से देख के समझ लो। अब यहाँ पे बॉटम का निशान मैंने लगा दिया और बॉटम जितना है उतना ही इसी को बराबर कॉपी कर लेना है, तो अच्छी तरह से ये हो जाएगा। और यहाँ पे लेके आर्मोल का भी निशान, मतलब अंदर का होता है इनसाइड का, वो भी लगा लेना है स्लीव्स का। अब हम क्या करेंगे, बैक को इस तरह से बैक का जो आर्मोल का हिस्सा है उस तरह से निशान निशान को लगा लेंगे, ताकि हम बैक कटिंग करेंगे तो बराबर आएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे डाट को क्लोज नहीं किया हूँ, खुला हुआ ही है, तो इसीलिए वहीं पे लगाना है जहाँ पे ये है, यानी अपर चेस्ट हमारा जिधर आया था उतने पे ही लगाना है। तो इसी तरह का शेप मैं यहाँ पे लगा ले रहा हूँ, जिस तरह का ऊपर फ्रंट में इसी तरह का बैक में भी आएगा। बैक के आर्मोल का शेप दे देंगे, तो इस तरह से देना है, सेम टू सेम देना है जैसा फ्रंट में उसी तरह से।
बाद में वो चेंजिंग अपने आप हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसमें अगर आपको शेप देना है तो दो नहीं दोगे तो भी चलेगा ये, लेकिन ये बैठ जाएगा। और बैक का मैंने साइड मिला के इस तरह से लेंथ निकाल लिया था, तो इस तरह से बैक का लेंथ भी निकल गया। पीछे का जो की होल देख रहे हो वो मैंने लगाया है, लेकिन थोड़ा लंबा लगाया है, मॉडल ने पहना और थोड़ा शॉर्ट है। तो इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब कटिंग कर लेना है हमको भी इसको बाहर बाहर पहले, तो इस तरह कटिंग कर लेंगे और इस तरह से स्लीव बनाओ, आपको देखो एकदम परफेक्ट बैठता है। अब हम आर्मोल कटिंग कर लेंगे तो ये निशान को थोड़ा बराबर कर लेंगे जो हमने अधूरा छोड़ा है, इस तरह से बराबर कर लिया। अब इसको हम कटिंग करके आपको दिखा देते हैं किस तरह होगा। तो देखिए इस तरह से स्लीव कटिंग करके निकाल देना है, लेकिन एक यहाँ पे मैंने बॉडी का बराबर कर लिया और स्लीव में ये कम हो गया, तो बाद में हम ज्वाइंट करके उसको सही कर लेंगे, क्योंकि ज्वाइंट करना पड़ेगा, नहीं तो अलग से हमको कटिंग करना पड़ता, लेकिन थोड़ा सा ज्वाइंट लगाने से बराबर हो जाएगा। अब ये की होल को इस तरह फोल्ड करके बराबर कर लेंगे तो आपको छोटा बड़ा जो भी चाहिए आप कर लेना, इस हिसाब से जैसा चाहिए वैसा कर सकते हो। मैं थोड़ा ब्रॉड और थोड़ा लंबा लिया हूँ, तो आप अपना कम कर सकते हो, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। अब हम डाट लगा देंगे बैग में। तो जिस तरह ब्लाउज कटिंग करते हैं सेम वैसा कर कर करके हमको, और देखिए मैंने इस तरह से रगलान स्लीव में मैंने कटिंग किया है, तो ये इस तरह का आपने नहीं देखा होगा, ये अलग ही तरह का कटिंग है जो आप एक बार जो है अगर ये करके बना के ट्राई करो आपको बैठता है या नहीं बैठता है। मैंने तो बना के देखा है, मेरे लिए तो बराबर बैठता है, आप लोग को है आपके हिसाब से ट्राई कर लो। तो इस तरह से ट्राई करके और देख लो किस तरह से होता है। तो देखिए मैंने इस तरह से फोल्ड किया डाट को और इस तरह से क्लोज करके मैंने किया तो ये बराबर स्ट्रेट हो गया। तो इस तरह से बैक की लंबाई निकाल देना है। जो भी लेंथ आपको लंबा चाहिए तो आप लंबा भी रख सकते हो, जो भी ट्राई करेगा तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह देखिए चिपका के मैं थोड़ा जॉइंट लगा के स्लीव को कंप्लीट कर लेता हूँ, क्योंकि जॉइंट जो भी हम आर्मोल जो है ये स्लीव का ये थोड़ा वो फ्रंट में कटिंग करने की वजह से बिगड़ गया है, तो हमको थोड़ा वहाँ शॉर्ट पड़ गया। तो इस तरह हम बढ़ा के चिपका के और अपने हिसाब से जितना होता है उतना कंप्लीट कर लेंगे। तो थोड़ा सा ही जॉइंट लगाना था, इसलिए मैंने नया स्लीव नहीं कटिंग किया, इसी पे मैंने कर दिया। तो देखिए हो गया ये। तो इस तरह से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बहुत बड़ा बड़ा जॉइंट नहीं लगाना था यहाँ पे। तो ये देखिए अभी परफेक्ट हो गया। तो इसी तरह से हो जाता है। तो देखिए बैक का मैंने कर लिया, अब सेम टू सेम फ्रंट को भी कर लेंगे। तो इस तरह से रख के और इसको हम की होल को कटिंग कर लेंगे तो ये बराबर हो जाएगा, यानी कि एकदम एक जैसा हो जाएगा, आगे पीछे को बराबर हो जाएगा, जैसा होल दिख रहा है मॉडल का उस तरह का सेम टू सेम हो जाएगा। तो इस तरह से आपको कर लेना है, ये बराबर दिखाई देगा। ठीक है, तो देखिए किस तरह का दिख रहा है इमेज में, उस तरह का हो गया। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे आर्मोल में फिर से हम इस तरह से कट देंगे और यहाँ से जो भी कट है कम ज़्यादा हुआ है उसको बराबर करते हुए कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमारा जो है ये प्रिंसेस कट का जो भी शेप है हम यहाँ पे वो भी निकाल लेंगे और निकाल के हम मिलाएंगे कि बराबर है या नहीं है। तो डाट क्लोज करके आपको इस तरह से शेप ले लेना है। तो डाट को इस तरह मिलाओ और बाद में इसको शेप को सुधार लो। तो शेप सुधारना ज़रूरी है, कुछ भी टेढ़ा मेढ़ा दिखता है आप यहीं पे फाइनल कर सकते हो तो अच्छी तरह से हो जाता है। ठीक है, अब हम डाट के इसको निकाल देंगे। तो निकालने के बाद ये हमारा बराबर हो गया। अब ये स्लीव्स को भी हम इस तरह चिपका लेंगे। ये स्लीव्स का पार्ट है जो फ्रंट में हमने ले लिया था बराबर और इसमें जाके कम पड़ जाता है, तो उसको भी हम चिपका के कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये दो पार्ट में स्लीव है, लेकिन इसको ज्वाइंट करके आप एक ही पार्ट में कटिंग कर सकते हो। जो ये बॉटम के पास जो मैंने अभी रखा है इसको रख के चिपका लेना है और जब कटिंग करोगे कपड़े पे तो इस तरह से कटिंग करना है। तो उसके बाद ये बराबर हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से अब हम की होल को कटिंग करेंगे जो सेंटर में है। तो उसके पहले हम एक और पार्ट कटिंग कर लेते हैं ताकि ये बराबर रख के मैं जब दिखाऊं तो आपको बराबर दिखाई दे, क्योंकि मैंने हाफ कटिंग किया है, ये सेंटर का पार्ट हाफ किया है। आपको हाफ में नहीं कटिंग करना है, कपड़े पे जब करना है तो फोल्ड करके करेंगे तो ये पूरा का पूरा निकलेगा और इसके बैग में ओपनिंग देना है आपको, फ्रंट में बिल्कुल नहीं देना है, ठीक है। तो इस तरह कर लेना है। तो ऊपर एक हुक लगा दोगे जो की होल का एरिया है और नीचे जो लगा दोगे तो अच्छी तरह से बैठ जाएगा। अब देखिए मैं इसको मीटो मीट करके अब हम कटिंग करेंगे तो उसके बाद आपको बराबर ये डिज़ाइन दिखाई देगा किस तरह का है। तो देखिए यहाँ से कपड़ा निकल जाएगा, ये कट हो जाएगा, यहाँ से भी निकल जाएगा और सेंटर से भी निकल जाएगा, तो ये बराबर आ जाता है। तो इस तरह से कपड़े पे करना है तो पहले कटिंग नहीं करना है आपको, पूरा सेम रख के और आपको क्या करना है वहाँ पे पलटी मार देना है। पलटी मारोगे तो अच्छी तरह से ये निकल जाएगा।
तो पेपर कैनवास लगा के आप पलटी करके टाइट करके बनाओगे तो अच्छी तरह बनेगा। इस तरह से देखिए मैंने रख के दिखा दिया कैसा दिखता है। अब इसका हम कॉलर कटिंग करके देखेंगे कि किस तरह से होता है, ठीक है। तो ये जो बैग में ओपनिंग होता है और फ्रंट बंद होता है तो उसका कॉलर देखिए किस तरह से कितना राउंड पे कटता है। तो आप देखो मैं किस तरह कटिंग कर रहा हूँ। तो इस तरह से निशान लगा लेना है साढ़े सात पे, यानी कि पंद्रह इंच का बाहर का हिस्सा हमको रखना है और तेरह इंच अंदर का हिस्सा रखना है।
तो इस तरह का शेप दोगे तभी बैठेगा। और इस तरह शेप देने के बाद में जितना भी ब्राउनिंग चाहिए तो देखिए मैं एक एक इंच का लगा रहा हूँ, तो एक एक इंच का इस तरह लगा के और आगे पीछे जब ज्वाइंट करेंगे तो ये बराबर एक इंच का एक जैसा आएगा, बराबर जैसे मॉडल ने पहना है सेम चिपक के बैठेगा। तो इस हिसाब से कर लेना है। तो इस तरह से कॉलर कटिंग करके जब आप बिठाओगे तो अच्छी तरह से बैठ जाएगा। और यहाँ पे शेप देना है। आपने बाहर का हिस्सा जो लिया है उतना ही लेना है और अंदर का अगर थोड़ा बड़ा होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इस तरह से ही रखोगे तो ये ऑटोमेटिक बराबर बैठ जाता है। तो इस तरह करके कटिंग करके हम इस तरह से बिठा के आपको दिखाते हैं कि कैसे बैठता है। stitching करके तो नहीं दिखा रहे, नहीं stitching वाला होता तो मैं दिखा देता, अभी stitching वीडियो नहीं है तो इस हिसाब से प्रॉब्लम है थोड़ा, लेकिन इस तरह से मैं दिखा रहा हूँ किस तरह से ये बैठेगा। देखिए तो ये बैग में ओपनिंग करना है, आगे नहीं करना है, तो एकदम सेम टू सेम जैसा है वैसा बैठ जाएगा। तो ये मेरा कटिंग कटिंग करने का तरीका, ये आइडिया पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो देखिए मैं रख के दिखा रहा हूँ किस तरह का दिख रहा है। तो इस तरह से रख के आप बनाओ और देखो किस तरह दिख रहा है, कैसा दिख रहा है। तो इस तरह से कटिंग करो और बना के देखो। तो ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको raglan sleeve के साथ में इस तरह का डिज़ाइन आप कर सकते हो। ठीक है, चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।